प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आद और नेवर मिस अनादर अपडेट ना राहुल गंदी के मंदिर जाने के दिखावे पर आने वाली है और ना ही अब किसान और बेरोजगार यूवा कॉंग्रेस के छलावे में आएंगे इस दोरान दिलावर ने प्रेंका वाडरा के राजनेती में आने से लेकर वेभिन मुद्दों पर कॉंग्रेस पर जम कर आरोप लगाए में एक बारें पड़ा है एक सुलकाष्ट की पन्हाव वर्षिये कन्या के साथ साहुएक ब्लादकार किया गया और उसमें मुस्लिम यूग सामिल है बहुत चिंता का विश्य हमारे लिए और सरकार इसको बहुत लाइटली ले रही है यह सरकार तो चोड, लुटेरे, बदम पासो, गुल्डे, आतंकवादी, इनके साथ खड़ी होने वादी है इसलिए पूरा बचाओ करते है वही कॉंग्रेस पर जब कर आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस ने याकूब मैनम की फासी हो या अबजल की फासी उसे कॉंग्रेस हमेशा गलत बताते रह ही है उन्होंने कहा कि वंदे मातनम कहना नारा भी उनको गलत लगता है और भारत माता की जै सही देश के टुकडे होंगे हजार के टुकडों का नारा लगाने वालों के समर्थन में उनके आदर्श बनकर कॉंग्रेसी खड़े हो जाते हैं कॉंग्रेस ने हमेशा महिलाओं क अपमान किया है इनकी भारत माता में निश्ठा नजर नहीं आती उनका कहना तो ये भी रदा है जो याकूप मेनन को फासी हुई और गलत हुई अबजल गुरु को फासी और गलत हुई हुई भी कहते हैं कि भारत मेजी रनाव का वंद्रेमात्र गानावाई नारा भी गलत है और भारत माता की जे बूलना भी गलत है और वह इस बात को अच्छा मानते कि देश के टुकड़े होंगे है यार और ऐसा कहने वाले नारा लगाने वाले उनके आदर्स हो जाते उन्चा कि देश को तोड़ने वाली ताक्तें समाद की साथ अन्याचार आनाचार महलों का अपमान करने वालों लोग का खड़े हो आने वाले लोगे इसे लोगों को रामगर्ण गिधांसवर्शेत्य की जनता बहुत नहीं देगी अभी आपने रेखा होगा कि एक जो जिसने इसके पीट-पीट कर मार डाला था जो मुस्लिम योग था नामे भूल गया है रखबर नाचार पहलू खान और आज ही मेने अकवार में पड़ा है उसका बेटा गोतसकरी में पकड़ा गया है जब तो कॉंग्रेस ने का था को गोभक्त है गोपालक है वो तो गाय की पूजा करता है आज उसकी का बेटा फिर गोतसकरी में उनी की सरकार ने उनी की पुलिश ने पकड़ा है तो हम कैसे मानने है इसका मतलब उससे में भी ये गोपी हत्या करने वाला को साथ कांगरेस खड़ी हो गई थी उनको बचाने का प्रयास किया गया था और कॉंग्रेस और अन्य पा मार मरवाने वालों को साथ जाते ही दू-दू मेन ने बूचर खाना बन वा दिया था मैं दो तीन मेने तक वान दोलंकर क कर आया हूँए तो जुट गाय को कार्फाने करने का अब करते हम गई की कुगा करें अच्छी बात है ते हुड़ करा रहें गई की कुजा कर्ने आप और राहुल गांधी के मुद्दे पर मदन दिलावर ने आरूप लगाए कि राहुल गांधी मंदिर में जाकर ठोंग करते हैं और अब जन तक गुम्रा होने वाली नहीं वहीद राजसान में भाजापा के जनाधार कम होने पर उन्होंने अपनी पार्टी की ही कमी बताई इस दौरार उन्होंने कॉंग्रेस द्वारा चुलाओं में किसान रेड माफिय और बिरोज गारी भत्ते को भी छलावा बताया दिलावर यही नहीं रोके उन्होंने कॉंग्रेस को आतंक वादियों की समर्थित बाड़ी बताया माने ने रहुल गांदी जीन की कहा था ति मंदिर में पूजा करने लोग जाते हैं पूजा करने नहीं लड़कियों को छेड़ने जाते हैं क्यों एक ऐसे कहने वाला व्क्तियदी मंदिर में पूजा करने जा रहा है कि दॉंग रच्रा है हमको बेखुब समझ रहा है कि यह के वल मंदिर की पूजा करते हुशे करके अंको बोट को बट देग सिनहिए लिग राजस्तान की जनता ए मिसमिघा लोगों के उसमें नहीं आएगी बहकावे में, लेकिन अभी जो SML के चुनाओवे, विधान सभा के चुनाओवे, भाजपा 133 सवर से 173 पे आ जाती है, तो ये क्या का रहा हुआ हुआ हुआ, मैं मुझे ये काने में कोई गुरेज नहीं, कि कहीं कहीं हमारी दल क्या रही होन करना चाहिए हुआ हाला कि बोटों की एलियम तुलना करते हैं, तो क्यों पॉइंट फाइपर्सिंट इनको जादा मिले हैं, तो बहुत बड़ा अंतर नहीं है, और इन सब को हम लोगस्वार में धोड़ा लें, क्योंकि इन्होंने कहा कि 3500 रिप्या प्रतिमाहाम बाइब कर देंगी कब से देंगे, कब तक देंगे उसकी चर्चा नहीं करने लोगसर जए नहीं कहा चुनाओ के समें, हम सब किशानों का करजा माफ करेंगे, सारा करजा माफ करेंगे, हम किंतु करते हैं, इन्होंने कहा, एक रुपे की लोगकू बğच्वाओ याओ इनने लोग को बेकु बना करके बोट ले लिए हैं, कुछ लोग इनके बैकाओं में आ गये हैं, लेकिना पस्ता रहे हैं वो सब का रहे हैं, तीनों ने बेकु बनाया हैं, हम किसी भी कीमत पर कॉंग्रेस को बोट नहीं देंगे और उनको यह भी समझ में आ गया है कि लोग देश को तोड़ने वाले लोग है, आतंक वाधियों के साथ खड़े वाने वाले लोग है, भारत माता की जे कारे पर परतिबंद लगाने वाले लोग है, जिसा आपने बिकानेर के एक जनपृत्धी को देखा होगा, वाटसप पर इस पर आया कि भारत माता की जे बोल रहा है, कार परता है, तो खरिना विधनेंगे की जे नी बली जाती, इसमें रहुल गान्धी और सोने गान्धी जिन्दा बात लगाई है, तीक नहीं है, बात माता की तो असरदा ख़भाव है, यानि भारत माता के साथ दुष्टे जहां 17 जगे एकसाद चुनाओं होते हैं और भाजबा को करारी हार का सामना करना पड़ा है। फिर उसके बाद मेर के चुनाओं होते हैं जैपूर में तब भी यही स्थिया सामने आती है कि भाजबा को पर तरशी को जीत नहीं मिलती है। अभी हाल ही में आप रामगड़ के चुनाओं हैं यह भी एक समझो सेमी फैनल के रूप में लोकसभा के चुनाओं से पहले यह देखा जा रहा है। तो अब लोकसभा चुनाओं के अगर हम बात करें उस पे सामने महागडवन्दन एक खड़ा हो रहा है। तो मोची जी के लिए कितना मुश्कित हो पाइजी है। देखो, महा क्या कितना भी महा क्रक्वन्दन हो जाए। यह वो लोग हैं यह दूसरे को मरने मारने पर उतारू थी। एक दूसरे की इज़त लूटने पर उतारू थी। जी आप देखा हुगा। मायावति की जीत लोगों के लिए मुलायम सीख के लोग पयान थी। भारती जनता पाइटी नहीं उनको बचाया था। वह आज एक हो रहे है। मायावति के लिएक देश्ट सत्र समझते थी। वह एक होनी की बात कर रहे है। तो ऐसे कही लोग है। जो एक जुटता इनकी चुनाव तक रहे ही में मानता नहीं। जनता ये भी समझती के देश का माला किसम है। ये की अभी तक जो प्रहानमंति दंदार है। अधि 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 जी के बाद कोई तुसरा दंदार प्रदा मिल्की हुए हैं। ते लिएंद जिमोदी। देश की सुरक्षा, देश की सम्मान की बात करते है। अधिराज तो सबने देश को लुटा है। देश की सुरक्षा के लिए राफेल लाए। और ऐसी सीरीज साथ में लाता हूं तो उसका पैसा जाना होता है। ऐसे राफेल उसमें कई सारे नए टेकनिकल दरश्ट जब कुछ इक्पमेंट लगाये हूं। जो बहुत अच्छा काम कर सकते हूं। यह उसको नंगिल आ रहे हूं। इसलिए पैसा बड़ा होगा। तो यह तो सुप्रिम कोट ने भी श्युकार कर लिया है। हैसला भी ने दिया है। फिर भी बाजनी आरे बात करने पर। यह समझते हैं कि सो बार जूट बोलो तो उसको जन्ता सच मान लेती है। और इस फार्मुले पर ही काम करना चाहते हूं। जो चलेगा न। मां गडवंदर पर तलख टेपणी करते हुए जिलावर बोले के एक समय था जब मुलायन सिंग के आदमी मायवती की इज़त तक लूटने का प्रयास कर रहे थे। तब भाज़ापने ही उन्हें बचाये था। आज यह सब सत्ता के लिए एक होने चले हैं। उन्होंने मोदी को अठल जी के बाद एक सशक्त परधानमत्री बताया। प्रेंका वाइड्रा सकत्यान को सबस्क्राइब घो स्भाज परणावन उते की ही हैं। हर छोनावन परचार किया है। आख अभाज, आपे, आपे प्रचार किया था। है। और रसी में परचार किया है। कर्ड़ेसर नहीं होती है। वो रिजल्ट आते रहें, वो भी अभी आई। तो जयादा फर्क नेगेटिव पड़ेगा। क्योंकि अब गांधी से लोग अब वाड्रा की तरफ कॉंग्रेक्स वाले वाड्रा की तरफ जाएं। जब वही वाड्रा बननी चाहिए प्रणानमी तो कोई नहीं। मेरी मोदी जी को अभी 15 साल तो कोई हटाने सकता है कि एडिसे चोटी का जोर लगा ले। इस देश के लोग समझते हैं कि हमारा भला किसम ये देश का भला किसम ये अच्छी तर समझते हैं। इस दोरा मदन दिलावर ने प्रेंका वाड्रा के कॉंग्रेस में चनाव मैदान में आने से कहा कि इससे कॉंग्रेस को ही नुकसान होगा। और अब गांधी की सरकार की बजाए वाड्रा सरकार की तरफ लोगों का रुजान बढ़ेगा। और उन्होंने कहा कि इसमें रोबर्ट वार्डा के व्यक्तिगत हित भी हो सकते हैं अमला मारे आतांगवादिया के लिए मा तो नाति वर रो रही है, तो करोटे क्यों बदल रही है, तो आसु को ठप का रही है मैंने अक बड़ा कि बातना हॉस पी जब आतंगवादिया के यहां सोनया घानडिको रात偏 राधबर रोती रही आशु बहाती रही, तो उस माको जाकर समझाते हैं, आतंकवादी बारे गए हैं, तो इसा क्यों कर रहे हैं, लेकिन नहीं कहा, इसका मनुसकी सहमती है, यहलिए देश के दुस्वनों के साथ, आतंकवादी के साथ, खड़ी होने वाली, रहुल की तरह सुन्या की प्रंका ऐख़ी हैं, प्रॉब अद्नाओ लेशी बारे झाष, खड़ी हैं, प्रॉब इस बारे प्रॉब रही ज़ुप आगे।्व निप्टका की तक्यों का सब्स्क्ताउ की चाहाँ नहीं किया है, पुझा रहीं है, आतंकशने की तो प्स्सी अड़ब हैं, वस्सी आध़ की